Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting pattern. इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, इसे आप shawl में, स्टॉल में भी डाल सकते हैं। ये देखिए, अगर आप ये नीचे का बॉर्डर सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सकते हैं। तो फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो 11 के मल्टीपल से होंगे, प्लस 7 फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे, 2 फंदे स्टिच के लिए और 5 फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए। और ये जो हमारा डिज़ाइन है टोटल 8 रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने 29 फंदे लिए हैं, 11 के मल्टीपल से 22 फंदे लिए हैं, प्लस 7 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, 5 फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और 2 फंदे एस स्टिच के होंगे। और नीचे से बेस देने के लिए 2 रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। ये देखिए, ए स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। ऐसे धागा घुमाकर जाली डालेंगे और एक फंदा उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे, आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर जाली डालेंगे, 6 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5 6। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने देखिए जाली डाली, फिर 2 फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, 2 फंदों का एक फंदा बनाया, जाली डाली और 6 फंदे सीधे बनाए हैं। ये हमारा 11 फंदों का पैटर्न है। ये देखिए काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, जाली डालेंगे और बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, 6 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5 6। फिर से लास्ट में 5 फंदों की केबल डालेंगे, जाई डालेंगे और बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो है रॉन्ग साइड। इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। हर बार इसकी रॉन्ग साइड हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे। Purl this all stitches at the end of row. Third row right side, S stitch, slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर जाई डालेंगे। अब देखिए 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, आगे की साइड से ऐसे 2 फंदे लेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से जाई डालेंगे। अब 7 फंदे सीधे बना लेंगे, 1 2 3 4 5 6 7। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, 3 फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली और 7 फंदे सीधे बनाए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। Again repeat this pattern, knit 1, yarn over, knit 3 together from back loop, yarn over and knit 7, 1 2 3 4 5 6 7। Last 5 stitches, knit 1, yarn over, knit 3 together, turn these 2 stitches and knit from back loop, yarn over and knit 1, last a stitch, knit this stitch. ये देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। Every wrong side rows purl all stitches.
Row 5 right side A stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फिर से धागा घुमाकर जाई डालेंगे, एक फंदा उतारेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे और 6 फंदे सीधे बना लेंगे। 1 2 3 4 5 6। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली और 6 फंदे सीधे बनाए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। Again repeat this pattern, yarn over, knit 2 together from back loop, knit 1, knit 2 together from front loop, yarn over and knit 6. 1 2 3 4 5 6. Last 5 stitches, yarn over, knit from back loop, knit 1, knit 2 together from front loop। आगे की साइड से दो फंदों के एक फंदा बनाएंगे एंड यार्न ओवर, जाई डालेंगे, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। फिर रो कंप्लीट हो गई है, 6 रो रॉन्ग साइड। फिर से इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। जाली वाले फंदे भी उल्टे ही बना लेंगे। Row 7 right side, A stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर जाई डालेंगे, सेंटर के 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे। आगे की साइड से ऐसे दो फंदे लेंगे, टर्न करेंगे और बैक लूप से 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास 6 फंदे हैं। 6 फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। इसको हम ये देखिए राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। बैक लूप से 3 फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे की साइड से 3 फंदे पीछे लेकर जाएंगे। अब 6 फंदों को सीधा बना लेंगे। 1 2 3 4 5 6। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, 3 फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली, एक फंदा सीधा बुना और 6 फंदों को हमने राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किया है। One more time repeat this pattern. Knit 1, yarn over, knit 3 together, turn these 2 stitches and knit from back loop, yarn over and knit 1. Now twist is 6 stitches from right to left and knit these 6 stitches. 1 2 3 4 5 6. Last 5 stitches, knit 1, yarn over, knit 3 together, turn these 2 stitches and knit this from back loop, yarn over and knit 1, last stitch also knit this. ये देखिए 7th row complete हो गई है। 8th row wrong side. इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Purl all stitches at the end of row.
ये देखिए 8th row complete हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए first row right side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चाई डालेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, चाई डालेंगे और 6 फंदे सीधे बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। One more time repeat this pattern, yarn over and knit 2 together from back loop, knit 1, knit 2 together from front loop and yarn over, knit 6, 1 2 3 4 5 6. Last 5 stitches, yarn over, knit 2 together from back loop, knit 1, knit 2 together from front loop, yarn over, last stitch also knit 1। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी 1 2 8 रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है फ्रेंड। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, इसे आप shawl में, स्टॉल में भी डाल सकते हैं। और फ्रेंड अगर आप ये नीचे का बॉर्डर सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watch my video.